Hello students, very good morning to all of you. Guys शुरू करते हैं अपनी daily GK की क्लास, जिसमें हमने पिछली वाली क्लास में यानी कि क्लास नंबर एट में हमने किया था Diseases का फर्स्ट पार्ट। ओके, ये कल क्लास हुई थी, फर्स्ट पार्ट अपने कंप्लीट किया था। जो नाइन्थ वाला पार्ट है यानी कि नाइन्थ वाली जो क्लास जो कि हम आज और अभी कर रहे हैं, ये है आपके Diseases की सेकंड पार्ट, और बाकी एक पार्ट इसका और कराऊंगी जो कि होगा थर्ड पार्ट। ये बहुत ज़्यादा लेंथी चैप्टर है डिसीज़, इसलिए इसे तीन पार्ट में कवर कर रही हूँ और इन तीनों पार्ट को कंप्लीट करते ही आपका Diseases नाम का चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है। ओवरऑल सारे क्वेश्चंस भी जो भी बनते हैं मैं आपको इसी में ही कवर करा दूंगी। ओके, बाकी क्लास नंबर सिक्स और सेवन ज़रूर देख लेना आप, क्योंकि ये जो क्लास है इसमें मैंने आपको न्यूट्रिशन इतने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया और इससे बनने वाले सारे क्वेश्चंस आपको पूरी तरह से इसमें बता दिए गए हैं। Carbohydrate, fat, protein, mineral, vitamins, इनसे रिलेटेड जितने भी आपके क्वेश्चन बनते हैं उसको विद एक्सप्लेनेशन उसमें कवर करा दिया है। ठीक है, बाकी आज की क्लास में हम क्या करने वाले हैं, हम वायरस से होने वाले डिसीज हम कंप्लीट करेंगे, पढ़ेंगे उनको। इस क्लास के बाद जो नेक्स्ट क्लास होगी हम पूरा उसमें डिसीज का चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे। Diseases और कुछ तरीके के मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं हम उनको पढ़ेंगे जो कि एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं। प्लस जैसे ये कंप्लीट हो जाएगा डिसीज नाम का टॉपिक, अगली जो आपकी क्लास होगी यानी इलेवेंथ नंबर की जो क्लास होगी उससे आपके फिर टेन एमसीक्यूज जैसे रेगुलर हम कर रहे थे वैसे ही पढ़ने हम फिर से शुरू कर देंगे। ठीक है ना, बात आ गई समझ आप सभी को। तो शुरू करते हैं अपने वायरस से होने वाले Diseases. सबसे पहले पहला जो डिसीज है वो है आपका एड्स। एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है? एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। इसका जो फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, इसको याद कर लेना आप, ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा चुका है। ये हमारे बॉडी के कौन से पार्ट को जाकर के या कौन से ऑर्गन को जाकर अफेक्ट करता है, उसको नुकसान पहुंचाता है, वो है आपका डब्ल्यूबीसी यानी व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स को जाकर के ये नुकसान पहुंचाता है, जो कि हमारी बॉडी का एक तरीके से डिफेंसिव सिस्टम होता है, या फिर हम इसको कह सकते हैं कि हमारी बॉडी के इम्यून सिस्टम को जाकर के अफेक्ट करता है और उसको इतना ज़्यादा वीक बना देता है कि धीरे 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 बॉडी की इम्यूनिटी पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है कि अगर किसी इंसान को जिसको एड्स है और उसको उसकी बॉडी की इम्यूनिटी अगर इतनी वीक हो चुकी है या फिर ख़त्म हो चुकी है, तो अगर उसको हल्की सी भी सर्दी भी लग जाएगी ना या हल्का सा जुकाम भी हो जाएगा तो उससे ही उसकी डेथ होना निश्चित है। यानी कि ये जो बीमारी है ये काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल है, बहुत ज़्यादा खतरनाक बीमारी है और आज तक इसका अभी तक कोई ट्रीटमेंट भी नहीं बन पाया है। ठीक है ना, इसका इलाज अभी तक नहीं बन पाया है। इसको जो कॉज करने वाला एजेंट है यानी कि कौन से वायरस से होती है, उस वायरस का नाम है एच आई वी वायरस। इसका फुल फॉर्म क्या है? Human immuno deficiency virus. इस वायरस का नाम भी याद कर लेना फुल फॉर्म के साथ। और इसी वायरस को ही हम क्या कहते हैं? रेट्रो वायरस कहते हैं। दोनों एक ही वायरस हैं, एच आई वी वायरस को रेट्रो वायरस कहते हैं हम। इसके सिम्टम्स क्या होते हैं आपके एड्स के डिसीज के? ये इम्यूनिटी खत्म कर देते हैं बॉडी की, बॉडी को वीक कर देते हैं और पूरी तरह से इम्यूनिटी खत्म होने के बाद इंसान को पूरी तरह से नुकसान पहुंचा देते हैं।
होने वाला जो टेस्ट है वो कौन सा होता है जिससे पता चलता है किसी इंसान को जो हो, एड्स हो गया है कि नहीं हो गया है, वो है आपका एलिजा टेस्ट। एलिजा टेस्ट से ही पता चलता है कि किसी इंसान को एड्स हो गया है या नहीं हो गया है। और ये एक तरीके का सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज है, यानी कि ये बॉडी टू बॉडी ट्रांसफ़र होता है। अगर कोई इंसान किसी से सेक्सुअली इंटीमेशन में आता है तो ही ये आपके बॉडी में ट्रांसफ़र हो सकता है, अदरवाइज किसी के साथ खाने पीने उठने बैठने से ये डिसीज आपकी बॉडी में नहीं आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट जो आपका डिसीज है इंपॉर्टेंट वो कौन सा है आपका पोलियोमाइलिटिस। पोलियो को हम पोलियोमाइलिटिस को हम पोलियो के नाम से भी जानते हैं, दोनों सेम है, शॉर्ट में हम इसको पोलियो बोल देते हैं। ये हमारी बॉडी के नर्वस सिस्टम को, बैकबोन को और थ्रोट को पूरी तरह से अफेक्ट कर देता है, या हमारे नर्वस सिस्टम को ब्रेक डाउन कर देता है इस हद तक कि इंसान को पैरालिसिस तक हो सकता है। ये जो बीमारी है ज़्यादातर छोटेपन में यानी बचपन में लगती है, दो महीने से लेके छः साल तक के बच्चों को ये बीमारी लगती है बचपन में ही, और फिर ये ज़िंदगी भर तक के लिए यानी जब तक वो इंसान जिंदा है उसको ये बीमारी रहेगी ही रहेगी। पैरालिसिस अगर उसकी बॉडी में हो गया है तो पूरी लाइफ टाइम वो पैरालिसिस ही रहेगा, इसका कोई इलाज नहीं है। लेकिन इसका तरीका बस एक है बचने का कि बचपन में इन बच्चों को, जो भी पैदा होते हैं बच्चे, उनको पोलियो की ड्रॉप पिलाई जाए, ओरियल ओरल पोलियो वैक्सीनेशन कराया जाए। आपने देखा भी होगा ना, घर घर जो लोग घूमते हैं कि कोई भी बच्चा छूट ना जाए पोलियो का, एक भी बच्चा छूटा तो पोलियो का चक्र टूटा, इस तरीके का एड भी टीवी में आता था, ठीक है ना। तो ये वही पोलियो नाम की बीमारी है और ये एक वायरस से होती है और इसको नाम क्या है इस वायरस का, पोलियो वायरस, ओके। और ये एक हाईली कॉन्टेजियस बीमारी होती है। कॉन्टेजियस मैंने पिछली क्लास में बताया था आपको क्या होता है। कॉन्टेजियस वो बीमारियां होती है जो directly person to person transfer होती हैं, यानी कि एक पर्सन को ये बीमारी है तो दूसरे पर्सन को भी ये बीमारी होना लाजमी है उसके अगर वो टच में आता है, ठीक है। इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, बॉडी में फीवर हो जाना, बॉडी में पेन रहना, इंटेस्टाइन के जो सेल्स होते हैं वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और बॉडी पैरालिसिस तक हो जाती है, ओके। इससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बनता है वैक्सीनेशन से रिलेटेड, जो मैंने आपको अभी बताया कि इसकी एक वैक्सीनेशन होती है। 1955 में इसकी पहली वैक्सीनेशन बनाई गई थी, जो कि साइंटिस्ट थे उनका नाम क्या था, जोनस सॉल्क। जोनस सॉल्क नाम के एक साइंटिस्ट ने वैक्सीन बनाई थी, लेकिन ये जो वैक्सीन थी ये इंजेक्शन के थ्रू दी जाती थी। लेकिन कुछ सालों के बाद 1961 में एल्बर्ट सेबिन नाम के एक साइंटिस्ट आए, उन्होंने इस पोलियो की जो वैक्सीन को जो कि इंजेक्शन के द्वारा दी जाती थी उसको ओरल पोलियो वैक्सीन बना दिया और उसको हम शॉर्ट में क्या कहते हैं, ओपीवी कहते हैं। ओरल पोलियो वैक्सीन बना दिया, यानी कि बस उसको दो तीन ड्रॉप, दो ड्रॉप डालो और वो पोलियो की वैक्सीन बस आपकी बॉडी के अंदर पहुंच जाती है और वो अफेक्ट अपना काम करना शुरू कर देती है, किसी इंजेक्शन वगैरह की ज़रूरत तब नहीं पड़ती है, ओके। तो ये जो वैक्सीन है ये बनाई थी एल्बर्ट सेबिन ने 1961 में और वैक्सीन का नाम है OPV, oral polio vaccine.
दो महीने से लेकर छह महीने तक के बच्चों को ये वैक्सीन दी जाती है। ओके, नेक्स्ट आपकी जो इंपॉर्टेंट डिसीज आ जाती है आपकी वायरस से होने वाली, वो है आपकी, इन तीनों को एक साथ पढ़ना। Okay, small pox, chicken pox और मीजल्स। स्मॉल पॉक्स यानी कि चेचक, चिकन पॉक्स यानी कि छोटी माता, मीजल्स यानी कि खसरा। अब बहुत सारे बच्चों को यही कंफ्यूजन रहता है कि स्मॉल पॉक्स छोटी माता होती होगी या फिर चेचक को हम चिकन पॉक्स कहते होंगे, तो मैं आपका कंफ्यूजन यहाँ पे अभी दूर कर देती हूँ। स्मॉल पॉक्स यानी कि इसका मतलब होता है छोटा, तो छोटा वर्ड यहाँ पे लगा देना आप, छोटी माता। और चिकन पॉक्स यानी कि चा से वर्ड शुरू होता है चेचक, और भी चा से शुरू होता है, तो इसको यहाँ लगा देना, यानी कि बिल्कुल रिवर्स कर देना, इसको यहाँ कर देना, इसको यहाँ कर देना। स्मॉल पॉक्स का मतलब हो गया चेचक और चिकन पॉक्स का मतलब हो गया छोटी माता। I think अब ये कंफ्यूजन आपको कभी भी नहीं होगा लाइफ में। ओके, इन तीनों डिसीज में यानी कि चेचक, छोटी माता और खसरा यानी मीजल्स में जो अफेक्ट करता है बॉडी को, वो क्या, कौन सा बॉडी पार्ट अफेक्ट होता है, वो है आपका होल बॉडी, यानी पूरी की पूरी बॉडी आपकी अफेक्ट होती है। बस फर्क इतना होता है कि चिकन पॉक्स में आपकी आईज भी अफेक्ट होती हैं, यानी कि जो छोटे छोटे लाल लाल दाने होते हैं वो आंखों के अंदर भी हो जाते हैं। और जो मीजल्स है ये ज़्यादातर बच्चों पे हुई हुई जाने वाली यानी पाई जाने वाली बीमारी है और एक तरीके की फैटल डिसीज़ है। फैटल यानी जानलेवा बीमारी है, यानी कि अगर छोटे बच्चों को मीजल्स और खसरा हो चुका है तो इसका इलाज कराना टाइम पे बहुत ज़रूरी हो जाता है, नहीं तो अगर ये बहुत बढ़ जाए तो छोटे बच्चे की जान भी जा सकती है, ठीक है ना। इनको अलग अलग कैटेगरी में रखा भी इसलिए गया है क्योंकि अलग अलग तरीके के वायरस से होती है और अलग अलग तरीके का अगर वायरस है तो इनका ट्रीटमेंट भी अलग तरीके से ही होता है और उनका ड्यूरेशन भी अलग तरीके से होता है कि कोई कौन सी डिसीज़ कितने ड्यूरेशन में कंप्लीट होकर के अपना साइकिल यहाँ से बॉडी से जाएगी, ठीक है। स्मॉल पॉक्स नाम का जो डिसीज़ है ये होता है आपका वेरियोला वायरस से। ये ज़्यादातर ये ट्रांसफ़र होता है एयर से, हवा में होता है, ड्रॉपलेट में। अगर किसी इंसान को स्मॉल पॉक्स है तो उसके कमरे में आसपास कोई आ जाता है तो उसको भी स्मॉल पॉक्स होने का, चेचक होने का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। चिकन पॉक्स कौन से वेक्टर से होता है, सॉरी कौन से वायरस से होता है, ये होता है आपके वेरिसेला जोस्टर्स वायरस से। ओके, नाम साथ के साथ याद कर लेना, कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। वेरियोला स्मॉल पॉक्स का होता है, वेरिसेला जोस्टर चिकन पॉक्स का होता है, छोटी माता का। और मीजल्स किससे होता है, ये आपका रुबेला वायरस या फिर इसको मीजल वायरस के नाम से भी जानते हैं। तो इन टाइप के वायरस से आपको ये तीन तरीके की अलग अलग बीमारियां होती हैं। सिम्टम्स मिलते जुलते हैं इन सबके, एक ही जैसे होते हैं थोड़े बहुत। फीवर सब में आ जाता है, बॉडी पे लाल लाल छोटे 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 दाने हो जाते हैं पूरी बॉडी में, ठीक है। भूख ना लगना, प्यास ना लगना, सर में दर्द रहना, शरीर में दर्द रहना और हमेशा थकान महसूस करना, ठीक है। ये सारे आपके सिम्टम्स होते हैं इन तीनों डिसीज़ के। बाकी चिकन पॉक्स में मैंने आपको बता दिया कि इसमें आइज़ पे भी अफेक्ट हो जाता है, बाकी स्मॉल पॉक्स और इसमें नहीं होता है, ठीक है।
एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका इसके बीच में से ये और बनता है, वैक्सीन के ऊपर बनता है। गाइस याद रखना, जैसे हम डिसीज पढ़ते जा रहे हैं उसी के साथ साथ उसकी इंपॉर्टेंट जो भी वैक्सीन है मैं आपको इसी में कवर करा रही हूँ, ठीक है। एमसीक्यूज जब कराऊंगी तो तब भी ये क्वेश्चन अलग से भी कराऊंगी, लेकिन साथ के साथ पढ़ते रहोगे तो याद करने में आसानी हो जाएगी। वैक्सीन के जो ऊपर जो क्वेश्चन बनता है स्मॉल पॉक्स का, ये बनता है कि स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन किसने बनाई थी, तो वो बनाई थी एडवर्ड जेनर ने, ठीक है। एडवर्ड जेनर नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन बनाई थी और इन्हीं को ही फादर ऑफ वैक्सीनेशन बोला जाता है। तो दो क्वेश्चन कवर होते हैं, स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन बनाई थी एडवर्ड जेनर ने और फादर ऑफ वैक्सीनेशन किसे कहा जाता है, एडवर्ड जेनर को कहा जाता है। कौन से साल में बनाई थी, 1796 में बनाई थी, ठीक है। बाकी एक चीज और बता देती हूँ आपको कि स्मॉल पॉक्स नाम की जो डिसीज है वो अब इरेडिकेट हो चुकी है, यानी कि लगभग अब नहीं होती है, ख़त्म हो चुकी है पूरी तरीके से, क्योंकि जब वैक्सीन बन चुकी है तो लोग वैक्सीन लगवा ही लेते हैं। छोटे बच्चों को वैक्सीन बचपन में ही आपने देखा होगा बच्चे पैदा होते हैं तो फिर उनके साथ साथ एक उनका वैक्सीनेशन कार्ड भी डॉक्टर साथ में दे देता है कि इतने सारे वैक्सीन लगा देना तो बच्चे इन इन बीमारियों से बचे रहेंगे, ठीक है ना। तो ये उसी में एक तरीके की वैक्सीन लग जाती है, तो वैक्सीन पूरी त-, ये जो बीमारी है पूरी तरीके से ख़त्म हो चुकी है। बाकी चिकन पॉक्स और मीजल्स की अभी तक वैक्सीन इस तरह से नहीं हुई है कि हम उसको रेडिकेट कर सकें प्रॉपरली, ठीक है ना। तो क्या होता है कि इसमें भी ये कई तरीके की, अ, सिम्टम्स पाए जाते हैं, शरीर में दर्द, सर दर्द, व्हाटएवर, ओके। नेक्स्ट आपकी जो बीमारी हो जाती है वो कौन सी होती है आपकी, मम्स और टॉन्सिल्स। मम्स को ही टॉन्सिल्स कहा जाता है। मम्स नाम की जो बीमारी है किसको अफेक्ट करती है, ये आपके सलाइवरी ग्लैंड को अफेक्ट करती है। एज वेल एज आप सलाइवरी ग्लैंड में एक पैरोटिड ग्लैंड पाया जाता है, उसको जाकर के अफेक्ट करती है, ठीक है ना। इसमें क्या होता है कि आपके जो, अ, ग्लैंड है इसमें स्वेलिंग आ जाती है, इसके साथ साथ सर में दर्द, भूख ना लगना, ओके। आप कुछ भी खाना खा रहे हो तो स्वेलिंग इतनी ज़्यादा होती है कि आपके खाने की नली, नली में आप कुछ भी खाना खाते हो तो उसको निगलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आपको होती है, ठीक है ना। कॉजिंग एजेंट क्या है आपका इसका, मम्स वायरस इसको हम बोलते हैं, या फिर हम इसको पैरामाइक्सो वायरस भी कहते हैं, ओके। तो ये वायरस भी आप इसको याद कर लेना। नेक्स्ट आपका जो डिसीज है वायरस से होने वाले वो है आपका रेबीज। रेबीज और इसको हम हाइड्रोफोबिया के नाम से भी जानते हैं। अगर कोई, अ, डॉगी जिसके बॉडी में, जिसके सलाइवा में रेबीज नाम का वायरस है, और अगर वो मैड डॉग अगर किसी इंसान को काट लेता है और उसकी बॉडी में सलाइवा के थ्रू वो ब्लड में ट्रांसफर हो जाता है, इन्फ्यूज हो जाता है वो सेम वायरस, तो क्या होता है कि उस इंसान को रेबीज नाम की बीमारी हो जाती है, हाइड्रोफोबिया भी हम जिसको कहते हैं। और ये क्या करता है, हमारी बॉडी के नर्वस सिस्टम को जाकर के पूरी तरह से अफेक्ट करता है और इतने हद तक इफेक्ट करता है कि इंसान धीरे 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 पागल होने लगता है। और पागल होने के साथ साथ क्या होता है कि उसको पानी से भी डर लगने लगता है। इसलिए इस नाम बीमारी को हम क्या कहते हैं, हाइड्रोफोबिया। फोबिया यानी कि डर, फियर, और हाइड्रो का मतलब पानी, पानी से डर लगने लग जाना, पानी देख के इंसान बहुत ज़्यादा डरने लगता है।
ये किस वायरस से होती है? ये होती है आपकी रेबीज नाम के वायरस से होती है। और ये जो रेबीज वायरस है कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है? ये होता है आपका रैप्डोविरिडे नाम की फैमिली से ये वायरस जो है वो बिलोंग करता है, ठीक है। नेक्स्ट जो आपका डिसीज आ जाता है वो आईज को अफेक्ट करता है, इसका नाम है ट्रैकोमा। ट्रैकोना ट्रैकोमा नाम की जो बीमारी है आंखों को अफेक्ट करती है। वायरस कौन सा इसमें कॉजिंग एजेंट होता है? वो होता है आपका क्लैमीडिया ट्रैकोमेटिस। ट्रैकोमेटिस शायद आपको एग्जामिनर ना दे पूछने में, क्योंकि ट्रैकोमा आप पढ़ लोगे तो ट्रैकोमेटिस पढ़ के आप बहुत अच्छे से कर लोगे दिमाग में कि हाँ यही वायरस है जो ये इस तरीके की बीमारी क्रिएट करता है। आपको एग्जामिनर कई बार क्लैमीडिया नाम का भी वायरस अकेला लिख करके दे सकता है, तो आपको यही टिक करना है। इसलिए ध्यान रखना कि अगर किसी भी वायरस का नाम अगर दो है, यानी कि दो वर्डों को जोड़ करके बना हुआ है, तो आप उसके दोनों वर्ड प्रॉपर अच्छे से याद कर लेना, क्योंकि दूसरा वाला ज़्यादातर डिसीज़ के नाम से मिलता जुलता होता है और ढूंढने में आसानी हो जाती है, तो इसलिए पहला वर्ड जरूर अच्छे से याद कर लेना, ठीक है ना। तो ट्रैकोमा नाम की जो बीमारी होती है आंखों की, इसमें क्या होता है कि आंखों में लाली आ जाती है, यानी लाली लालपन आ जाता है, आईज रेड रहने लगती हैं, जो इनर सरफेस होता है आंखों का वो लाइट हो जाता है, ठीक है ना, आंखों में दर्द रहने लगता है। और कई बार हमारी जो आईज होती है उसके ऊपर जो आउटर सरफेस होता है जिसको हम कॉर्निया कहते हैं, उसको भी डिस्ट्रॉय कर देता है, ब्रेक कर देता है और इंसान अंधा तक हो सकता है, ठीक है ना। तो ये भी काफ़ी खतरनाक बीमारी है कि इंसान इससे अंधा तक हो सकता है अगर टाइम पे प्रॉपरली इसका ट्रीटमेंट ना लिया जाए। नेक्स्ट जो आपकी बीमारी आ जाती है ये होती है आपकी हेपेटाइटिस, और इसी को ही हम जॉन्डिस कहते हैं, ठीक है ना। उसको हिंदी में क्या कहते हैं? पीलिया कहते हैं। पीलिया नाम की जो बीमारी है ये बहुत कॉमन और फेमस बीमारी है, मतलब काफ़ी लोग इसके बारे में जानते हैं। इसमें इसको हम एक और नाम से जानते हैं जिसको हम कहते हैं येलो फीवर। येलो फीवर नाम की बीमारी ये हमारे बॉडी के लीवर को जाकर के अफेक्ट करती है, ठीक है ना। हमारे लीवर में क्या होता है, स्वेलिंग होने लगती है, सर्दी जुकाम रहना, पेट में दर्द रहना और येलो यूरिन आना, यानी कि इंसान जिसको पीलिया है उसको अगर यूरिन आएगा तो पूरी तरह से येलो कलर का होगा, आंखें भी उसकी पीली पीली दिखाई देंगी और इसकी जो स्किन है ना, खाल चमड़ी, वो भी पीले रंग की हल्की हल्की हो जाती है। इनफैक्ट कई बार तो उस इंसान को पसीना भी ऐसा आता है, पीले जो उसका पसीने का जो स्वेट होता है वो भी पीले रंग का होता है कि अगर उसने सफ़ेद कपड़े पहन रखे हैं तो वो भी पीले रंग के कपड़े होने लगते हैं, ठीक है ना। यानी बॉडी के पूरे के पूरे आरबीसी को जाकर के ये डिस्ट्रॉय करता है और बुरी तरीके से इंसान को अफेक्ट करता है, ठीक है। और जो कॉजिंग एजेंट है वो कौन से होते हैं इसके? हेपेटाइटिस ए वायरस, ठीक है, hepatitis B virus, hepatitis C virus, hepatitis D virus और हेपेटाइटिस ई वायरस, यानी कि पांच तरीके के वायरस होते हैं। और इनमें से जो बी सी डी वाले जो वायरस है ना, ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड होते हैं, यानी कि अगर किसी इंसान को पीलिया है और अगर वो किसी से इंटीमेट होता है तो उसमें कौन से बी सी डी अगर वायरस पाया जाता है तो उस इंसान को भी पीलिया होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। बाकी कॉन्टेमिनेटेड फूड यानी दूषित खाना खाने की वजह से कौन सा नाम का जो वायरस ट्रांसफ़र होता है वो H A V, H A V या फिर एच ई वी नाम का ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, इसको भी याद कर लेना।
नेक्स्ट आपका डिसीज है वायरस से होने वाला, वो है आपका गोइटर, जिसको हम कहते हैं घेंगा। इसमें आपके गले में स्वेलिंग आ जाती है, बहुत ज़्यादा इस हद तक फूल जाता है कि कई बार आपको गर्दन नीचे करने में भी दिक्कत होने लगती है। पैराथायराइड ग्लैंड को जाकर के अफेक्ट करता है, जो कि आपके गर्दन में यहाँ पे गले में पाया जाता है आगे की तरफ। यहीं से आपका थायराइड थायराइड नाम की बीमारी आपको यहीं से ही होती है, ठीक है ना। थायराइड नाम का ग्लैंड जो होता है वो थोड़ा बटरफ्लाई शेप का होता है, आपने शायद इसको फोटो नेट पे कभी देखा हो, ओके। कई बार ये गोइटर आयोडीन की डेफिशिएंसी की वजह से होता है और कई बार ये वायरस की वजह से भी होता है। इसमें क्या होता है, मुंह खोलने में दिक्कत होने लगती है इंसान को, कुछ भी खाता है तो निगलने में काफ़ी तकलीफ होती है, ओके। जो नेक्स्ट डिसीज है वो है आपका कॉमन कोल्ड और इन्फ्लुएंजा, इन दोनों को एक साथ पढ़ेंगे। कॉमन कोल्ड क्या होता है कि आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को जाकर के अफेक्ट करता है, और इन्फ्लुएंजा क्या करता है, फ्लू, जिसको हम नॉर्मली फ्लू कहते हैं, ये भी आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और उसके ऑर्गन्स यानी कि थ्रोट, नोज या फिर आपकी लंग्स को जाकर के बुरी तरह से अफेक्ट करता है। And it is a highly contagious disease, यानी कि पर्सन टू पर्सन ये डायरेक्टली ट्रांसफर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि एक पर्सन यहाँ पे और दूसरा पर्सन उसके आसपास है तो उसको भी ये डिसीज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये हाईली कॉन्टेजियस डिसीज है फ्लू, ओके। कॉमन कोल्ड कौन से वायरस से होता है? होता है रीनो वायरस से। और इन्फ्लुएंजा किस वायरस से होता है? होता है आपका हीमोफिलस से। हीमोफिलस यानी कि इसको हम इन्फ्लुएंजा वायरस भी के भी नाम से जानते हैं। वही आपका नॉर्मल इसके सिम्टम्स होते हैं, कफ हो जाना, गला रुंध जाना, ठीक है, नोज आपकी थोड़ी सी रनिंग नोज हो जाना, छींक आना, खांसी आना, इस तरीके की जो सिम्टम्स हैं इसमें आपके देखे जा सकते हैं। नेक्स्ट जो आपका डिसीज है वो आपका हर्प्स। हर्प्स नाम के जो डिसीज है ये आपकी स्किन को जाकर के इफेक्ट करते हैं, और वायरस कौन सा काम करता है इसमें, हर्प्स सिम्प्लेक्स वायरस, HSV नाम से हम इसको जानते हैं शॉर्ट में। आपकी स्किन स्किन पर स्वेलिंग हो जाती है और लाल लाल चकते पाए जाते हैं, रेड स्पॉट्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट जो आपका डिसीज है वो है आपका डेंगू। पूरी बॉडी में को इफेक्ट करता है, स्पेशली आंखों को, सर को और आपके बॉडी के जॉइंट्स को इफेक्ट करता है। और बिलियन ऑफ वायरस होते हैं इसको, डेंगू को आपकी बॉडी में प्रवेश कराने के लिए या आपको बीमार करने के लिए, डेंगू नाम की बीमारी देने के लिए। इसमें आपकी आंखों में दर्द रहना, मसल्स में दर्द रहना, सर में दर्द रहना, जॉइंट्स में बहुत ज़्यादा पेन रहना, प्लस बॉडी के प्लेटलेट्स, ब्लड प्लेटलेट्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा डाउन हो जाना, इतने ज़्यादा डाउन हो जाना कि इंसान को चलने फिरने, उठने, खड़े होने में भी दिक्कत हो, यानी कि वो खड़ा भी नहीं हो सकता, बहुत वीक हो जाती है बॉडी के अंदर। बॉडी के अंदर आपने देखा और सुना भी होगा, जिस इंसान को अगर डेंगू होता है तो उसकी बॉडी के प्लेटलेट्स को सबसे ज़्यादा रिकवर करने के लिए क्या कहा जाता है कि उसको बकरी का दूध पिलाया जाता है, ठीक है, या पपीते के पत्तों को पीस के उसका जूस थोड़ा सा पिलाया जाता है, जो कि बहुत कड़वा होता है। एक चम्मच भी कोई पी ले तो वो भी बहुत होता है, क्योंकि उससे पीना बहुत ही मुश्किल है, ठीक है, काफ़ी कड़वा होता है। तो इस तरीके के जो जो घर की रेमेडीज़ हैं वो लोग करते हैं, बाकी साथ साथ तो ट्रीटमेंट तो लेना ही बहुत ज़रूरी हो जाता है। कई बार इतनी सिचुएशन ख़राब हो जाती है कि प्लेटलेट्स खरीद करके बॉडी में, जैसे ब्लड चढ़ाते हैं ना बॉडी में, उसी तरीके से प्लेटलेट्स भी खरीद कर बॉडी में कई बार चढ़वाने पड़ जाते हैं। ओके, और ये जो डेंगू नाम का जो डिसीज़ है ये ट्रांसफ़र किसके थ्रू होता है, यानी वेक्टर इसका कौन होता है, ये मच्छर होता है। यानी कि अगर किसी इंसान को डेंगू है तो दूसरे इंसान तक भी ये डेंगू पहुंच सकता है, अगर वही मच्छर उसी दूसरे इंसान को जाकर के काट ले। और इस मच्छर का नाम क्या है, एडिस अजिप्टाई। एडिस अजिप्टाई नाम को आप बिल्कुल अच्छे से याद कर लेना कि ये मच्छर कैरियर होता है, वेक्टर होता है। हर कैरियर को हम क्या कहते हैं बीमारी में, हम कहते हैं वेक्टर। पिछली क्लास में बताया था, बहुत अच्छे से बताया था, और याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है इसलिए बार बार बोल रही हूँ। तो डेंगू नाम की जो बीमारी है इसको इसका वेक्टर जो होता है, जो कैरियर होता है वो कौन होता है, एडिस अजिप्टाई नाम का एक मच्छर होता है। और चिकनगुनिया नाम की भी एक बीमारी जो होती है वो भी वायरस के थ्रू पाई जाती है, और ये भी किससे होती है, ये भी सेम टाइप के मच्छर से यानी एडिस अजिप्टाई से ही एक दूसरे इंसान में ट्रांसफर हो जाती है। नेक्स्ट जो आपकी डिसीज है जो कि मले जो कि मलेरिया है, ये भी एक मच्छर से ट्रांसफर होने वाली बीमारी है, लेकिन जो बीमारी मलेरिया है ये प्रोटोजोआ से होती है। जब हम प्रोटोजोआ के डिसीज करेंगे आगे तो मैं आपको उसमें बताऊंगी कि जो मलेरिया होता है वो किस तरह से होता है, क्या क्या सिम्टम्स होते हैं। और जो मच्छर होता है, जो उसका वेक्टर होता है वो होता है आपका फीमेल एनोफिलीज। फीमेल एनोफिलीज नाम का जो मच्छर होता है वो मलेरिया को एक दूसरे इंसान से ट्रांसफर करता है। नेक्स्ट जो आपका डिसीज है वो है आपका एनसीफेलिटीज। एनसीफेलिटीज और मेनिनगिटीज, ये दो जो डिसीज है हम इनको एक साथ पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि ये दोनों के दोनों ब्रेन की बीमारियां हैं, यानी ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से रिलेटेड बीमारियां हैं। इसमें क्या होता है कि सर में ना स्वेलिंग आ जाती है, सर में स्वेलिंग आ जाती है, काफ़ी दर्द रहने लगता है, काफ़ी भारीपन इंसान के उसमें रहता है और बहुत वीक हो जाता है। कई बार इंसान की सोचने समझ सोचने समझने की जो क्षमता होती है वो भी काफ़ी लो हो जाती है, ठीक है ना। तो ये एक तरीके की ऐसी बीमारी है कि जो वायरस से तो होती होती है, लेकिन कई बार इसके कारक जो होते हैं वो कई और भी होते हैं। जैसे बुखार है, बुखार कई तरीके की बीमारियों के साथ आ जाता है। मलेरिया होगा तो भी बुखार आ गया, डेंगू हुआ तो भी बुखार आ गया, ठीक है ना, एड्स हुआ तो भी बुखार आ गया, कुछ और हुआ तो भी बुखार आ गया। तो उसी तरीके से कुछ बीमारियां हैं, जैसे किसी इंसान को रेबीज हो गया, तो रेबीज जब किसी इंसान को होगा तो एनसीफेलिटीज यानी ब्रेन की स्वेलिंग भी साथ में लेकर के आ गया। मेनिनगिटीज वो भी ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड की स्वेलिंग साथ में लेकर के आ गया, ठीक है ना। तो इस डिसीज को दोनों को आप इस तरह से समझना कि ये ज़्यादातर साथ में लेकर के आते हैं, दूसरी बीमारियों के साथ ये भी सिम्टम्स जुड़ जाते हैं। तो क्या होता है कि रेबीज नाम की बीमारी में ये साथ के साथ बीमारी लग जाती है, तो rabies virus, herpes simplex virus भी इस बीमारी को कॉज करने में काम आता है। प्लस पोलियो का वायरस होता है, उसमें भी एनसीफेलिटीज आपको होने के चांसेस रहते हैं। मीजल्स वायरस, जेसी वायरस, ठीक है। और ऐसे क्या होता है, आंखों में दर्द रहना, सर में दर्द रहना, यही सारे वेक्टर जो इसका होता है वो होता है आपका क्यूलेक्स मॉस्किटो होता है। ये भी एक तरीके का मच्छर होता है क्यूलेक्स, जो कि एनसीफेलिटीज नाम की बीमारी को ट्रांसफर करता है किसी इंसान के अंदर।
दूसरी जो बीमारी है मेनिनजाइटिस, ये एक तरीके का वायरल इन्फेक्शन होता है, बाकी ये बैक्टीरियल और फंगल भी हो सकता है, ठीक है। मैंने आपको अभी समझा दिया था कि, कि किस तरह से ऐसा होता है। वायरस से होने वाली एक और जो डिसीज़ है वो है आपकी स्वाइन फ्लू, जिसको हम एच वन एन वन नाम से जानते हैं। और एक जो डिसीज़ है वो है आपकी बर्ड फ्लू, इसको हम एच फाइव एन वन नाम से भी जानते हैं और इसको एवियन इन्फ्लुएंजा भी कहते हैं, ठीक है। ज़्यादातर ये क्या होता है, पोल्ट्री फॉर्म वगैरह होते हैं ना, जहाँ पे चिकन या चिकन जो लोग खाते हैं, नॉनवेज खाते हैं, उन्हें पता होगा कि वहाँ पर ये जो बर्ड पोल्ट्री फार्म होते हैं वहाँ पर इस तरीके का वायरस पाया जाता है और ये बहुत ज़्यादा कॉन्टेजियस बीमारी होती है, ठीक है। ये हमारे बॉडी के रेस्पिरेटरी जो रेस्पिरेटरी जो सिस्टम है उसको सबसे ज़्यादा जा करके अफेक्ट करती है। एक इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पर आप देख लो, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको इसी में कवर करा रही हूँ कि लीवर क्या होता है, हमारी बॉडी का एक लार्जेस्ट ऑर्गन होता है जो हमारी बॉडी में डाइजेशन में हेल्प करता है, एनर्जी स्टोर करता है और हमारे खाने में से, हमारी बॉडी में से पॉइजन्स रिमूव करता है। और इसीलिए हम केमिकल फैक्ट्री कहते हैं किसको, लीवर को। और राइबोसोम को हम क्या कहते हैं, हम इसको प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भी नोट डाउन कर लेना, बता रही हूँ मैं। नेक्स्ट जो डिसीज है होने वाले फंगस के, वो मैं आपको इसी टॉपिक में कवर कराती हूँ। डिसीज जो है वो है आपका अस्थमा। अस्थमा आपके बॉडी के रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और लंग्स को जाकर के अफेक्ट करता है। कॉजिंग एजेंट क्या होता है, एस्परगिलस फ्यूमिगेटस होता है। इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, सांस लेने में दिक्कत आना, ठीक है। ये हमारी बॉडी में लंग्स में जाकर के एक जाली टाइप की क्रिएट कर लेता है, नेट लाइक फॉर्मेशन बना लेता है और हवा के आने जाने वाले स्रोत को बंद कर देता है, जिससे कि सांस लेने में बहुत ज़्यादा इंसान को दिक्कत होने लगती है। नेक्स्ट जो है आपका वो है एथलीट फुट। ये पैर में नुकसान कर पहुंचाता है, फीट को। जो लोग नंगे पैर मिट्टी में चलते हैं या फर्श पे चलते हैं तो कई बार फर्श पे भी हमारे कई तरीके के जो फंगस, बैक्टीरिया, वायरस पाए जाते हैं, तो वो हमारे पैरों में जाके स्किन को जाके टच करते हैं और वहाँ पे पनपना शुरू कर देते हैं। तो टीनिया पेडिस नाम का फंगस होता है जो इस तरीके की बीमारी क्रिएट करता है और इसमें क्या होता है, पैर फटने लगते हैं, कई बार खून भी निकलने लगता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो आपका रिंग वॉर्म है, यानी कि स्किन की बीमारी है, और स्केबीज ये भी आपकी स्किन की बीमारी है। रिंग वॉर्म आपका ट्राइकोफाइटन नाम के एक फंगस से होता है, बाकी मेनली तो इसी से ही होता है, लेकिन माइक्रोस्पोरम और एपिडर्मोफाइटन नाम भी आप याद कर लेना, क्योंकि कई बार एग्जाम में ये भी दोनों पूछे जा चुके हैं कि इस वाले फंगस से कौन सी बीमारी होती है। ओके, तो इसमें क्या होता है, बॉडी पर रेड कलर के स्पॉट्स हो जाते हैं स्किन पे आपके, और काफ़ी सारी आपको दिक्कतें झेलनी पड़ती हैं, उसमें खुजली भी होने लगती है। और ये रिंग वॉर्म इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि आपकी बॉडी में वो स्किन के ऊपर गोल गोल तरीके के रेड स्पॉट्स होते हैं, इस तरीके का गोल गोल होता है स्ट्रक्चर, ठीक है। स्केबीज नाम की जो बीमारी है ये होता है आपका एक्रस स्केबीज नाम का फंगस उस पर काम करता है, आपकी स्किन में खुजली हो जाना और व्हाइट कलर के स्पॉट होते हैं। याद रखना कि इसमें क्या होता है, व्हाइट कलर के स्पॉट होते हैं, और ये जो फंगस होता है क्या करता है, आपकी स्किन पे पहुंचता है और वहां पे एग्स देना शुरू कर देता है, यानी अंडे देना शुरू कर जाता है, और ट्रिगर करता है host immune response that leads to intense itching and rash. वहां पर ये पनपना शुरू कर देता है। फंगस क्या करता है, बॉडी में जाकर के वहां पे एग देता है, अंडे देता है, और जो कि आपको दिखाई नहीं देंगे because ये माइक्रोस्कोपिक ये ऑर्गेनिजम्स हैं सारे के सारे, और वहाँ पे जब ये पनपना शुरू करता है तो वहीं हमारी बॉडी पे जो खाना होता है इनका, हमारी बॉडी पे स्किन कैरेटिन, जिसको हम कहते हैं ना फंगस फीड्स ऑन कैरेटिन, ये कैरेटिन पे फीड करते हैं, यानी खाते हैं हमारी बॉडी पे आकर के कैरेटिन को, और ये ज़्यादातर स्किन, हेयर और नेल्स के ऊपर पाया जाता है, ठीक है ना। तो ये सारा का सारा जो रोल है वो स्किन का, वो यहीं से शुरू होता है कि हमारी स्किन पे कैरेटिन पाया जाता है और इनको खाने पीने के लिए, पनपने के लिए, रिप्रोडक्शन के लिए ये हमारे स्किन पे आ जाते हैं और अपना काम करके चले जाते हैं। अपना काम तो करके जाते ही हैं, लेकिन हमारे को बहुत नुकसान पहुंचा करके जाते हैं। नेक्स्ट है आपका जो लास्ट डिसीज है फंगस से होने वाला, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो है आपका बाल्डनेस। ये आपके हेयर्स को यानी स्कैल्प को, हेयर स्कैल्प को अफेक्ट करता है और ये टीना टीनिया कैपिटिस नाम के फंगस से होता है। इसमें बाल आपके बहुत बुरी तरह से झड़ने शुरू हो जाते हैं, पूरा पूरा आपका जो स्कैल्प है वो कई बार खाली हो जाता है और इसी को हम क्या कहते हैं, गंजेपन की बीमारी लग जाना, ठीक है। बाकी ये जो दो जो फंगस है इनके नाम बहुत अच्छे से याद कर लेना, टीनिया पैडिस है या टीनिया कैपिटिस है, ये कंफ्यूज मत हो जाना बिकॉज दोनों में टीनिया वर्ड यूज हो रहा है। पैडिस से याद रख लेना, पैडिस पैरों से रिलेटेड होता है वर्ड, पैडिस का मतलब फूट ही होता है, तो इसलिए ये फूट से रिलेटेड बीमारी है, एथलीट फूट से, और कैपिटिस यानी कि हेड से रिलेटेड बीमारी हो गई है, ठीक है। तो गाइज ये दोनों के दोनों यानी कि वायरल और फंगस वाली बीमारियां थी वो मैंने आपको इस क्लास में कंप्लीट करा दी हैं। बाकी एक इंपॉर्टेंट क्लास और है इसी की, जिसमें कि आपकी जो बीमारियां प्रोटोजोआ और वॉर्म से होने वाली कंप्लीट कराऊंगी, और प्लस कुछ मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स और कुछ ड्रग्स यानी कि मेडिसिन कंप्लीट कराऊंगी, और इनको करते ही आपका पूरा कंप्लीट हो जाता है डिसीज का टॉपिक, ठीक है। तो good luck and have a nice day, thank you so much.